नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। आप सभी ने वो कहावत तो सुनी होगी, तुम डाल डाल तो हम पात पात। ये कहावत पुलिस और साइबर अपराधियों पर बिल्कुल सटीक बैठती है, क्योंकि एक तरफ cyber crime cell cyber crime पर रोक लगाने का बड़ा दावा कर रहा है, लेकिन अपराधी उनसे एक कदम आगे ही चलते हुए नजर आ रहे हैं। इस बार साइबर अपराधियों ने एलडीए में सेंधमारी और फ्रॉड कॉल शुरू कर दी है। ऐसा ही एक मामला सामने आया है जिसमें एक युवक को फ्रॉड कॉल के जरिए मकान अलॉट की जानकारी दी जा रही है। उसके बाद उसके कागजात और रकम जल्द से जल्द ऑनलाइन जमा करने की भी बात कही जा रही है। इस कॉल पर जैसे ही अमलान गोस्वामी नामक एक युवक एलडीए पहुंचता है तो उसको मालूम होता है कि एक फ्रॉड कॉल है, लेकिन इस बीच ये युवक राहत की सांस लेता है क्योंकि उसके साथ फ्रॉड नहीं हो सका और उसकी रकम भी बच गई। सुनिए हमारे संवाददाता की फ्रॉड कॉल से बचे युवक से बातचीत।
साइबर अपराधी लगातार हर विभाग में सेंधमारी करते नजर आ रहे हैं। इस बार साइबर क्राइम के द्वारा लखनऊ विकास प्राधिकरण में सेंधमारी करने का मामला सामने आया, क्योंकि जिस तरह से प्रधानमंत्री आवास योजना में लोगों के फॉर्म भरे गए थे, अब उसमें साइबर अपराधियों की कॉल भी पहुंचना शुरू हो गई है। उनके द्वारा बाकायदा उसका अमाउंट भी जमा करवाने की बात कही जा रही है। इस मामले में आज एक व्यक्ति जो लखनऊ विकास प्राधिकरण पहुंचे और अपने मामले की जानकारी दी, जिसके जरिए ये मामला भी उजागर हुआ कि साइबर अपराधी लगातार अब आवंटियों को भी कॉल कर रहे हैं कि उनका जो मकान है वो अलॉट हो गया है, उसका अमाउंट भी जमा करना है। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं, क्योंकि इन्हीं के पास जो साइबर क्राइम की कॉल आई थी, ज़्यादा जानकारी यही देंगे कि आखिर कैसे क्या कुछ पूरा मामला रहा। पहले तो ये बताइए आपका नाम क्या होगा?
मेरा नाम है अमलान गोस्वामी।
अमलाल जी, ये बताइए जिस तरीके से आपके पास कॉल आई थी प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, क्या पूरी कॉल थी, कैसे आपको जो है उसके द्वारा समझाया गया, क्या कुछ अमाउंट की बात कही गई थी?
नहीं, मेरे पास जो कॉल आई थी, मैं उस समय कलकत्ता में था। मैं अपने दफ्तर के काम से गया था पिछले हफ्ते, तो मेरे को उन्होंने बताया कि देखिए आपका नंबर आ गया है लॉटरी में और आपने अपना नाम रजिस्टर करवाया था, तो इसीलिए आप अपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर दीजिए और पैसे जमा कर दीजिए। जो कि मैं उस समय कलकत्ता में था, तो मैंने सोचा कि अभी तो देखिए बात हो नहीं पाएगी और अगर मुझे कुछ जमा भी करना हो डॉक्यूमेंट भी, तो मैं ऑनलाइन ना जमा करके मैं ऑफिस में जमा करूँगा, ज़्यादा बेहतर है। तो बस उसीलिए मैंने उनसे बोला कि एक हफ़्ते का समय दीजिए, मैं अभी कलकत्ता में हूँ, मैं लखनऊ आता हूँ, फिर मैं आपसे कॉल कर पे बात करता हूँ। मैं इस हफ़्ते लखनऊ आया सोमवार को और मैंने उनसे बात भी करी, दो बार मेरी उनसे बात हुई। मैंने उनके दफ्तर के बारे में जानने की कोशिश करी, बट मेरे को पूरा आइडिया नहीं मिला कि कहाँ पर है। तो इसीलिए आज जो शनिवार जो मेरी छुट्टी है, इसीलिए मैं आज इस दफ्तर में आया और यहाँ पर पता कर रहे हैं कि वाकई में मेरा नंबर आया है कि नहीं आया है।
तो यहाँ पर से क्या कुछ जानकारी मिली, क्या यहाँ से कॉल गई थी आपके पास?
नहीं, यहाँ पर से तो इन्होंने जो बताया कि यहाँ पर से तो कॉल नहीं गई है और जो भी हम लोगों ने जो पिछले 2018 में जो रजिस्टर करवाया था, उन सबकी जो लॉटरी पे जिनका भी नाम आना था उन सबका नाम आ चुका है और जिनका भी नाम नहीं आया है वो उनको शायद पाँच हज़ार रुपये की जो धनराशि जो उन्होंने जमा करी थी as a part of registration fee, वो भी वापस कर दी गई है जिनका नाम नहीं आया है। तो जिनका लॉटरी में आ गया वो आ गया, जिनका नहीं आया उनको पैसे भी हो गए। तो मैंने बस इनसे ये पूछा कि ऐसा तो नहीं कुछ बच गया, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप वापस से आपको री रजिस्टर करवाइए, फॉर्म भरिए एंड फिर जब कभी लॉटरी में नंबर आएगा तो आएगा, अभी के लिए तो सब बंद है।
अच्छा, जैसे यहाँ पर आपने जो जानकारी दी कि आपके पास कॉल आ रही थी, तो क्या उस कॉल की यहाँ पर जानकारी ली गई कि आखिर कौन था, क्या यहाँ से कॉलिंग गई है या अदर पर्सन की गई?
हाँ, तो मैंने जब इनको बताया तो उन्होंने मेरा वो नंबर नोट करा। उस नंबर पे जब शायद ट्रू कॉलर से जब फाइंड करा तो पता पड़ा कि प्रधानमंत्री आवास योजना, उस नाम से किसी ने शायद नंबर सेव कर रखा होगा। तो नंबर तो उन्होंने नोट करा ही है, अब बाकी पता नहीं वो क्या करते हैं नहीं करते हैं।
आ, क्या इस मामले की शिकायत आप साइबर थाने में भी कराएंगे जिससे कि जो फ्रॉड की कॉलें आ रही हैं उससे बचा जा सके?
नहीं, अभी तो देखिए मुझे एग्जैक्टली ये नहीं पता कि फ्रॉड की कॉल है कि नहीं है। हालांकि ज़्यादातर तो यही लग रहा है कि शायद ये फ्रॉड ही है, क्योंकि नंबर स्विच ऑफ आ रहा है इस समय का मतलब है कि शायद फ्रॉड हो सकता है। और तो मुझे इन्होंने तो ऐसा कुछ अभी तो कुछ आश्वासन दिया नहीं है कि कहीं और रिपोर्ट कराएंगे कि नहीं कराएंगे।
तो जिस तरीके से जो साइबर अपराधियों के द्वारा घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है, जिसको लेकर इनके द्वारा आज लखनऊ विकास प्राधिकरण में इस मामले की जानकारी दी गई, लेकिन कहना है कि अभी तक विकास प्राधिकरण की तरफ से कोई भी आश्वासन नहीं मिला है, लेकिन कहीं ना कहीं जो साइबर क्राइम है वो लोगों को चपत भी लगा रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज के साथ मोहम्मद कलीम, प्राइम टीवी, लखनऊ।
तो आपने देखा कि किस तरीके से जो साइबर ठग है वो लोगों को बेवकूफ बनाने का काम लगातार कर रहे हैं, लेकिन पुलिस द्वारा ये भी कहा जा रहा है कि इन सभी अपराधों पर लगाम लगाने के लिए लगातार इन सभी चीजों पर नजर रखी जा रही है। किसी भी तरीके से जो आम नागरिक है उनको ठगी का शिकार ना बनाया जाए, इसके लिए लगातार कोशिशें और कवायदें भी की जा रही हैं। तो हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस।